Hello guys and welcome back to eye opener series of chart reading master class. तो आज का जो टॉपिक है उसमें है Gap up और Gap down, ठीक है। तो हम लोग इसके पीछे की रियल psychology देखेंगे, आपको ऐसी सिचुएशन में कहाँ पे ट्रेड प्लान करना है, आपको कौन से सिचुएशन में किस तरह से एनालाइज करना है, सारी चीज़ें आप लोगों को डिटेल में सीखने को मिलेगी। सिर्फ आप लोगों को वीडियो को एंड तक देखना है और ऐसा नॉलेज आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा, ये गारंटी मैं आपको दे सकता हूँ, ठीक है। सबसे पहले हम लोगों को देखना है कि Gap up और Gap down की सिचुएशन में आप लोगों को एनालिसिस को किस तरह से स्टार्ट करना है, ठीक है। सबसे पहला जो अपना क्वेश्चन है जो खुद से आपको पूछना है कि who were available previous day, in whose favour market has open, who are in panic mode. ये जो तीन क्वेश्चंस है, इन तीन क्वेश्चंस के ऊपर आप लोग डिसाइड कर पाओगे कि एग्जैक्टली आपको किस तरह से कौन से डायरेक्शन के लिए प्लान करना है, मार्केट पहले किसको ट्रैप कर सकता है, मार्केट में किस तरीके का मूव आप लोग प्रोजेक्ट कर सकते हो या फिर आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो, ठीक है। सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं आज ही के दिन से, जिसमें मार्केट क्या किया, Gap up ओपन हुआ है, ठीक है। अब सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, who were available previous day. अब प्रीवियस डे पे कौन अवेलेबल थे, आप लोग मुझे बताइए कि इस तरीके के मार्केट में मार्केट में कंटिन्यू ब्रेकआउट दिया, यहाँ पे भी ब्रेकआउट दिया और मार्केट ब्रेकआउट दे के ही ऊपर के लेवल पे ही क्लोज हुआ था, तो यहाँ पे कौन अवेलेबल थे? ऑब्वियसली यहाँ पे अवेलेबल जो थे वो बायर्स ही अवेलेबल थे, ठीक है। तो मुझे बताइए Gap up ओपन होने के बाद बायर्स को खुशी होगी और जो दुखी वाली पार्टी है, क्या दुखी वाली पार्टी यहाँ पे आ चुकी थी क्या प्रीवियस डे पे? बिल्कुल भी नहीं। तो क्या यहाँ पे सेलर्स थे? जो अगर सेलर्स यहाँ पे होते तभी तो मार्केट कुछ ना कुछ पैनिक में उनको ट्रैप करता। तो ट्रैप करने के लिए क्या यहाँ पे वो पार्टी अवेलेबल थी जो ट्रैप हो जाएगी अगर मार्केट Gap up ओपन होता है तो? बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पे जो अवेलेबल थे वो फेवर वाली पार्टी थी, यानी कि जो बायर सेलर psychology है वो अपने को क्या बताती है कि प्रीवियस डे पे यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ बायर्स ही थे, क्योंकि मार्केट ने एक अच्छा खासा अपमूव ही किया था, किसी को ट्रैप नहीं किया था, यानी कि सेलर्स को ट्रैप नहीं किया था मार्केट ने। और सेलर्स को अगर मार्केट ने ट्रैप नहीं किया है तो यहाँ पे जो अवेलेबल पार्टी दिख रही है अपने को क्लियर कि मार्केट एक अपमूव देके पॉजिटिव ही क्लोजिंग दिया है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि Gap up ओपन होने के बाद जो बायर्स है उनको अच्छा खासा प्रॉफिट मिलेगा। तो अच्छे खासे प्रॉफिट में उन लोगों की प्रोबेबिलिटी क्या होती है, आप लोग मुझे बताओ। आप लोगों ने यहाँ पे बाय किया और बाय करके आप सो गए, घर जाके सो गए। दूसरे दिन आप देखते हो कि आप लोगों ने यहाँ पे बाय किया था तो आपको दिख रहा है यहाँ पे दस हज़ार का प्रॉफिट, राइट। तो खुश हो जाओगे ना आप, सोचोगे चलो अपना तो सुबह सुबह ही प्रॉफिट हो चुका है, अपना सुबह सुबह अगर प्रॉफिट हो चुका है तो इसको बुक कर लेते हैं। और ये आपकी नहीं, ये 99% लोगों की जो psychology होती है, जो नेचर होता है या फिर जो एक्सपेक्टेशन होती है वो सेम होती है कि अगर आपने बाय किया है और आपको ओवरनाइट में अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है तो आप लोग उसको सेल करने की कोशिश करोगे, आप लोग उसको बुक करने की कोशिश करोगे। एग्जैक्टली मार्केट में वैसा ही हुआ। मार्केट में यहाँ पे ओपन होता है, ओपन होते ही यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आती है, ठीक है। ये हो गया प्रॉफिट बुकिंग वाला कंसेप्ट जो कि एक बेसिक कंसेप्ट है जिसके बारे में आपने सीखा होगा, ठीक है। नेक्स्ट कंसेप्ट जो मैं आपको बताऊंगा, नेक्स्ट एग्जाम्पल, वो ज्यादा आपके लिए फायदेमंद रहेंगे, ठीक है।
तो इस एग्जांपल से अपने को क्या सीखने को मिलता है कि इस एग्जांपल से अपने को ये सीखने को मिलता है प्रीवियस डे पे अगर सेलर्स नहीं है और फिर मार्केट अगर Gap up ओपन हो रहा है तो वो कंटिन्यू करेगा अपसाइड, इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, क्योंकि है ही बायर्स, तो वो लोग यहाँ पे Gap up ओपन होने के बाद प्रॉफिट बुकिंग ज़्यादा प्रेफर करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट एग्जांपल में अगर अपन यहाँ पे चेक करते हैं, यहाँ पे कल अपन ने यहाँ पे एनालाइज किया था, लाइव स्ट्रीम पे किया था कि मार्केट यहाँ से आज नीचे ही जा सकता है। क्यों ऐसा किया था? सिंपल है, मार्केट ने जो क्लोजिंग दिया है वो किस तरीके की क्लोजिंग दिया है, मार्केट ने क्लोजिंग तो दिया है एक नेगेटिव, तो यहाँ पे अवेलेबल कौन है, सेलर्स अवेलेबल है। अब मुझे बताओ सेलर्स अवेलेबल है तो ऊपर ओपन होने के बाद या फिर इस ब्रेकआउट के बाद या फिर इस ब्रेकआउट के बाद यहाँ पे जो मूव होना चाहिए वो किस तरीके का होना चाहिए? मार्केट में जो मूव है वो पैनिक मोड होना चाहिए। क्या मार्केट यहाँ पे देखिए, पहला क्वेश्चन क्या है, who are available previous day, sellers available है, क्योंकि पूरा दिन मार्केट ने एक नेगेटिव क्लोजिंग दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे जो सेलर्स है वो सेलर्स अवेलेबल है, ठीक है, यहाँ या फिर जो मैक्सिमम लोग है वो यहाँ पे सेलर्स अवेलेबल है। किसके फेवर में मार्केट ओपन हुआ है? क्या सेलर्स जो थे ऑलरेडी उसके फेवर में हुआ है क्या मार्केट ओपन? बिल्कुल भी नहीं, मार्केट ओपन उनके ऑपोजिट में हुआ है। तो यानी कि जो जो पार्टी प्रीवियस डे पे अवेलेबल थी उनके फेवर में मार्केट अगर ओपन नहीं हुआ है, तो उनके अपोज में अगर मार्केट ओपन हुआ है, तो एक ही क्वेश्चन बचता है, क्या ये जो पार्टी जिसके अपोज में मार्केट ओपन हुआ है क्या वो पैनिक मोड में है क्या? ठीक है, अब जो कंसेप्ट आता है वो है पैनिक मोड। पैनिक मोड को कैसे आइडेंटिफाई करना है, पैनिक मोड को कैसे अपने को जज करना है, ठीक है। पैनिक अगर मार्केट होता है या फिर मार्केट में जो सेलर्स आ चुके हैं उनको अगर पैनिक होता है, होना है, तो मार्केट को क्या करना पड़ेगा, इस पूरे मूव के 50% के ऊपर अगर अपने को मिलता है और स्ट्रॉन्ग मिलता है तो फिर अपन बाई साइड का ट्रेड प्लान कर सकते थे। लेकिन यहाँ पे मार्केट Gap up ओपन होता है और Gap up ओपन होने के बाद कंटिन्यू करने के बजाय मार्केट तो यहीं पे आ जाता है, यहीं पे मार्केट टाइम पास करने लगता है। कितने बजे तक टाइम पास कर रहा है एक बार वो चेक कर लेते हैं अपन, ठीक है। मार्केट ऑलमोस्ट अगर आप देखते हो साढ़े नौ बजे तक नाइन फिफ्टीन को मार्केट ओपन हुआ, ऊपर जाने के बजाय मार्केट क्या कर रहा है, सेलर्स का जो लॉस है वो कम कर रहा है। अब ऐसे सिचुएशन में क्या मार्केट में सेलर्स पैनिक होंगे क्या? आप लोग मुझे बताओ। Gap up ओपन हुआ, ओपन होते ही आपको मार्केट ऊपर जाने लगा और आपको हज़ार रुपये का लॉस बताया, ठीक है। अब हज़ार रुपये का लॉस अगर आपका नौ सौ, आठ सौ, सात सौ, छः सौ कंटिन्यू हो रहा है तो क्या आप यहाँ पे पैनिक होना पसंद करोगे या फिर आप इसको थोड़ा सा होल्ड कर लोगे और थोड़ी क्वांटिटी ऐड कर लोगे? और एवरेजिंग वगैरह गलत चीज़ है, लेकिन मैं आपको एक जनरल मार्केट में बायर एंड सेलर की psychology मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। ऑब्वियसली आप लोग क्या करोगे, यहाँ पे जो भी आपका कंसेप्ट है या फिर जो भी आपका ट्रेड है उसको आप होल्ड कर लोगे। कैसे होल्ड कर लोगे? क्योंकि आपका लॉस कम हो रहा है ना, तो लॉस कम हो रहा है और फाइनली जब आपके एंट्री पे आ जाता है मार्केट, तो यहाँ पे एंट्री पे जब मार्केट आ चुका है तो ये कैंडल देख रहे हो आप, एंट्री पे आ जाने के बाद यहाँ पे जो सेलर्स हैं वो और ज़्यादा एक्टिव हो गए और सारे सेलर्स यहाँ पे पूरी तरह से अपने ट्रेड में बने थे और, और क्वांटिटी भी ऐड कर दी होगी। और एक चीज़, अब यहाँ पे थोड़ा सा ट्रैप को मिक्स कर लेते हैं।
मुझे बताओ इस तरीके के एक डब्ल्यू पैटर्न का ब्रेकआउट अगर होता है, यहाँ पे कौन आ जाएगा? ऑब्वियसली यहाँ पे भी बायर्स आ जाएंगे, क्योंकि शॉर्ट कवरिंग सोच के लोग यहाँ पे बायर्स आते हैं। तो शॉर्ट कवरिंग अगर होनी होती तो यहाँ पे पैनिकनेस दिखना होता, ये यहाँ का कंसेप्ट है, ठीक है। नेक्स्ट एग्जाम्पल पे हम लोग चेक करते हैं यहाँ पे। ओके, नेक्स्ट एग्जांपल ये रहा, ठीक है। अब मुझे बताइए यहाँ पे मार्केट में क्या किया है। मार्केट ने एक अच्छा खासा बुलिश मूवमेंट दिया है, बुलिश मूवमेंट में कंटिन्यूसली बायर्स यहाँ पे अवेलेबल होंगे, राइट। अब मुझे बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना ये आता है कि बायर्स जो यहाँ पे अवेलेबल है, प्रीवियस डे पे बायर्स अवेलेबल थे, Gap down होने ओपन होने के बाद क्या वो लोग यहाँ पे पैनिक हो चुके हैं क्या? नहीं। क्यों नहीं हो चुके हैं? अगर हम इसको लोअर टाइम फ्रेम्स में भी चेक करोगे, आप वन मिनट टाइम फ्रेम में भी चेक करोगे तो क्लियरली अपने को एक चीज़ यहाँ पे पता चलती है। वो चीज़ ये है कि यहाँ पे मार्केट कंटिन्यूसली खुलते ही नीचे जाने की तरह बताया, और इस तरह के मेजर Gap down में जब ऑलरेडी मूव हो चुका है, ऑलरेडी जिसको निकालना है वो निकल चुका है, ठीक है। अब हम लोग ओपनिंग प्राइस तक चेक करते हैं कि कितने पॉइंट्स मार्केट नीचे आ चुका है। ये देखिए 430 पॉइंट मार्केट नीचे ओपन हो चुका है, और ओपन होने के बाद भी ऑलमोस्ट 600 पॉइंट मार्केट ट्रैवल कर चुका है। तो यहाँ पे जो बायर्स थे उनको जिस तरीके का शेक करना था, जिस तरीके से रिमूव करना था, वो मार्केट ने कर दिया, ठीक है। अब इसको अगर कंटिन्यू होना होता नीचे के साइड यहीं से, तो इसका बिहेवियर क्या होना चाहिए था पता है? मार्केट को Gap up ओपन हुआ, यहीं पे इस तरह से मार्केट को slow and steady weakness show करनी होती, एक बायर्स को इनवाइट करता और फिर यहीं से अगर वीकनेस शो करके यहीं से मार्केट चला जाता। तो अगर यहीं से Gap down ओपन होने के बाद 600 पॉइंट Gap down होने के बाद भी अगर मार्केट को नीचे जाना है, तभी आप लोग यहाँ पे वीकनेस स्पॉट करोगे। यानी कि वीकनेस अगर है, मार्केट ज़्यादा जल्दी, ये जो बायर्स है उनका लॉस अगर ज़्यादा जल्दी कम नहीं कर रहा है तो वो लोग क्या सोचेंगे, नहीं नहीं निकल जाते हम इस ट्रेड से। लेकिन मार्केट ने क्या किया, पहले ही मिनट में कंटिन्यू ऊपर आना चालू कर दिया और ऊपर आने के बाद यहाँ पे फिर से एक बार बायर्स को होप दिया, ठीक है, फिर से एक बार बायर्स को होप दिया। यहाँ पे बहुत सारे बायर्स ये सोच के आए होंगे कि गैप फिलिंग कर देंगे, और इस दिन हम लोग लाइव में भी थे और लाइव मार्केट में मैंने यहाँ पे इस तरीके का एक एनालिसिस आप लोगों के साथ शेयर किया था, ठीक है, जो अभी भी स्ट्रीम भी अवेलेबल है। और अगर आप शॉर्ट्स में भी चले जाते हो, ये देखिए यहाँ पे अगर आप इस वाले शॉर्ट्स को चेक करते हो, ये उसी दिन का है।
इस तरह से जाता है यहाँ के आसपास करना
इस तरह से अगर मार्केट जाता है, यहाँ पे हम लोग सेल करना पसंद करेंगे, राइट।
नंबर वन।
ये प्लान आप लोगों को लाइव में मैंने दे रखा था और इस मार्केट में इस एनालिसिस के जो भी कंसेप्ट है इसके पीछे का लॉजिक यही था कि यहाँ पे मार्केट में बायर्स तो आ चुके हैं, लेकिन प्रॉपर और मार्केट बायर्स को अगर इन्वाइट करता है, ब्रेकआउट सिचुएशन मार्केट यहाँ पे बना रहा था, ठीक है, सिचुएशन अगर नहीं बनाता सीधे चला जाता तो डेफिनेटली गैप फिल हो जाती, लेकिन गैप फिल होने से पहले ही मार्केट बायर्स को इन्वाइट कर रहा है, सिचुएशन बना रहा है, उसीलिए यहाँ पे बायर्स को ही फिर से ट्रैप करने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है, ठीक है। यहाँ पे जो Gap down हुआ था इसमें पैनिकनेस नहीं दिख रहा था बायर्स में, पैनिकनेस अगर दिखता तो मार्केट का जो झुकाव होता वो नीचे की साइड होता, मार्केट यहीं से कंटिन्यू करता, ठीक है। और इतने सारे बायर्स को बुलाने के बाद ही इसीलिए मार्केट यहाँ पे नीचे आ चुका है, ठीक है। एक और लास्ट एग्जाम्पल हम लोग चेक कर लेते हैं, मार्केट ने यहाँ पे क्या किया था, यहाँ पे मार्केट ने support support break retest sell, ठीक है। पहली बार आप लोगों को दिख रहा होगा कि रिटेस्ट एंड ब्रेकआउट भी काम कर दिया है। यहाँ पे काम क्यों किया है? क्योंकि इसको सेलर्स को रखना था, क्योंकि इसको अगले दो दिन में ऊपर जाना था, ऊपर जाना था, इसीलिए मार्केट ने यहाँ पे सेलर्स को इन्वाइट किया, पिक्चर परफेक्ट यहाँ पे सेटअप उनके बनाया, ठीक है। और एक चीज़, यहाँ पे मार्केट ये Gap up ओपन हो चुका है। Gap up ओपन होने के बाद पैनिकनेस किसको बोलते हैं? पहली कैंडल ग्रीन कैंडल, दूसरी कैंडल ग्रीन कैंडल, एक छोटी सी कैंडल इमीडिएटली वापस से ऊपर, इसको बोलते हैं पैनिकनेस। किसका पैनिकनेस है ये पता है? ये जो सेलर्स यहाँ पे आ चुके थे वो लोग यहाँ पे ट्रैप हो चुके थे, उन लोगों का पैनिकनेस ये है, ठीक है। तो इस तरह से आप लोगों को मार्केट को डिसाइड करना है, मार्केट को जज करना है। बहुत लोग की डिमांड थी कि Gap up Gap down इस तरह से आप लोगों को यहाँ पे किस तरह से एनालाइज करना है उसके लिए, ठीक है। तो तीन चीज़ें याद रखना Gap up Gap down में, who were available previous day, in whose favour market open. In whose favour market open का मतलब है जिसके फेवर में मार्केट ओपन हुआ है तो लाइकली है कि वो लोग प्रॉफिट बुक करेंगे। अगर वो लोग पैनिक है, जो लोग ट्रैप हो चुके हैं, तो उसी डायरेक्शन में मार्केट कंटिन्यू होगा जिस डायरेक्शन में मार्केट ओपन हुआ है। और एक चीज़, who were available in previous day पे कौन अवेलेबल था, किसके फेवर में मार्केट ओपन हुआ है, एग्जैक्टली इसी तरीके से आप लोगों को एनालाइज करना है और ये सारे कंफर्मेशंस है आपके लिए, ठीक है। मास्टर कोर्स में एक new session trend wise trap setup ये ऐड हो चुका है। जो एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स है उनको फ्री ऑफ कॉस्ट में लाइफ टाइम तक इसी तरह से चेंजिंग मार्केट बिहेवियर के अपडेट्स मिलते रहेंगे, ठीक है। जिसको लेना है वो बिल्कुल ले सकते हैं, क्योंकि ट्रेंड वाइज आप लोगों के लिए एक सेटअप वहाँ पे अपडेट हो चुका है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक्स अवेलेबल है और व्हाट्सएप नंबर भी अवेलेबल है। कोई भी अगर क्वेरी आपकी है तो आप लोग मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो, ठीक है। Thank you so much for watching this video guys, see you in the next video, thank you.